एक गांव में एक छोटा सा लड़का राहुल रहता था। राहुल के सपने बड़े थे, लेकिन उन्हें अपने शिक्षा के मार्ग में कई समस्याओं का सामना करना पड़ा। उनका परिवार आर्थिक रूप से कठिनाई में था और सबसे नजदीकी स्कूल उनके घर से मीलों दूर था। फिर भी राहुल को सफलता प्राप्त करने का दृढ़ निर्धारण था। हर दिन वह सुबह से पहले ही उठता, अपने काम समाप्त करता और स्कूल पहुंचने के लिए कई मील चलता था। राहुल रास्ते में अपनी पाठ्य पुस्तकों का अध्ययन करता, हर क्षण का समय उठाता था। एक दिन राहुल के अध्यापक ने उनके पराक्रम और मेहनत को नोट किया। प्रभावित होकर अध्यापक ने उन्हें स्कूल के बाद अतिरिक्त शिक्षण प्रदान करने का प्रस्ताव दिया। राहुल ने इस अवसर को उत्साह से स्वीकार किया और अपने अध्ययन में और भी अधिक समर्पित हो गया। सालों बीते और राहुल की मेहनत फल दिखाने लगी। उन्होंने अपनी परीक्षाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया और कॉलेज जाने के लिए छात्रवृत्ति प्राप्त की। अपने परिवार, शिक्षकों और अपने स्वयं के विश्वास के साथ राहुल ने शीर्ष सम्मान के साथ स्नातक की डिग्री हासिल की। आज राहुल एक सफल इंजीनियर हैं, जो एक प्रसिद्ध कंपनी में काम कर रहे हैं। वह अक्सर अपने पुराने गांव जाकर वहां के छात्रों को प्रेरित करने के लिए आते हैं। राहुल की कहानी हमें याद दिलाती है कि साहस, अध्ययन और खुद पर विश्वास के साथ कोई भी समस्याओं को पार करके अपने सपनों को पूरा कर सकता है।